रादे रादे मेरे प्यारे भक्तों आज हम आपको ठाकुर जी का पंचमरत इसनान कैसे कराते हैं बताने जा रहे हैं तो सबसे पहले आप संख से दूद से इसनान कराएंगे संख से इसनान करना बहुत पुनीत माना जाता है आप संख से इसनान कराएं तो सबसे पहदे संख से आप दूद से इसनान कराएंगे उसके बाद दही से आप सीधे हांस से संख में दही डालते जाएंगे और उसी से इसनान कराएंगे इसके बाद घी से घी हम दही के बाद ही डालते हैं क्योंकि इसके बाद जो इसमें चिकना पनाता है तो बूरा से छूच जाता है गी के बाद हम बूरा से अच्छे से ठाकुजी की मालिस करेंगे जिसे इनका सारा गी जो सरीर में लगा हुआ है वो अच्छे से छूच जाए अच्छे से हम इसकी मालिस करेंगे उसके बाद हम सहद डालेंगे सहद हमें थोड़ा सा ही डालना है पंचामरत में पांच चीजों का महात्त होता है इसलिए हम इसमें चौथे नमबर पे सहद डालेंगे लास्ट में हम इसे गंगा जल से स्नान कराएंगे गंगा जल से स्नान करके हमें इने अच्छे से साफ करना है और फिर उसके बाद हम साप पानी में अच्छे स्नान कराएंगे अब हमने साप पानी में गुलाब जल की पतिया डालके ठाकुर जी को अच्छे से स्नान कराएंगे इनका सारा चिकनाहट हम निकाल देंगे इस तरह से ठाकुर जी को अच्छे से इसनान कराने के बाद हम इनका शिंगार करेंगे और जो चार दिन का वास हुआ है उसके बाद हम इनकी आँखों की पट्टी खोल देंगे और एक साफ तौलिया से ठाकुर जी को अच्छे से साफ करके बाद में इनका सिंगार करेंगे तो इस तरह से हमने ये देखो ठाकुर जी को अच्छे से पोँज दिया है इन्हें सफाई से पोँज दें, चारो तरफ से जो चिकनाहट न रहा है अब इनकी आँखों की पट्टी खोल के इन्हें हम सिसा दिखाएंगे क्योंकि इन्होंने चार दिन बाद अपनी आँखों की पट्टी खोल ली है तो इसलिए जो भी इनके अंदर शक्ती आई है, वो सब इनके अंदर समा जाएगी इसलिए सिसा दिखाना जरूरी है